स्वागत है आपका अपने यूटीब चैनल स्टेडी विद अमन कुलमी आज हम लाहें डारेक्टर अफ एड्यूकेशन जी एंसीडी आफ देली की वरक्षीट नमबर 29 जुकी क्लास नाइंत के बच्चों के लिए सब्जित आपका मैच से डीट इसकी 15 सेप्टेंबर 2021 अपना आपको एंगल दे रखे हैं जो आपकी लाइन होती है जिसमें यह एंगल बनते हैं वह आपको बताने कि यह इसकी पैरलल है यह नहीं तो इसी से रिलेटेट कुछ कोशन है चिल्डेन डेटर साल्व दो कुछ तोड़ा सॉल्व करते हम एक कोशन दे रखा है इफ़ ट्रांस यह एंगल सारी और भी यह इसके बर केयोंगनंगाश यह एके सबस्क्राइब आप एक्या जूसर आपको प्रूब करना घ् Architecture हम से ऐसे यह प्ता कुछ को बना है एक हमारा यह एंगल बना अब यह झामाना इसके बाइसक्ट कर एक इसके बाइसक्ट हुआ अब यह जमारी लाइन ओई इसे हमारे बीए बालिया और यह दूसरे के नहीं तो हम कैसे करेंगे आप इसे देखेंगे, आपको figure 1 में 2 transversal AD दे रखिए, यह देखिए, 2 lines PQ और RS दे रखिए, जिसमें जो BC है, यहाँ पर आप देखिए, BC हमारी है, B और C respect ray, यहाँ बी और C point पर दो lines हमें दे रखिए, ray B is angle bisector of angle ABQ, यहाँ जो हमारा angle ABQ है, इसमें bisector हमारी BE, और हमारा angle जो हमारा BC, BCS है, उसका हमारा bisector CG है, यह हमें इतना बतार कर, अब हमें यह पता है, यह जो हमारा BE है, वो हमारा CG के parallel है, यहाँ पे parallel कर, तो हमें प्रूफ करना है कि हमारा PQ RS के parallel है यह नहीं, तो यहाँ पे आप देखेंगे, BE is an angle of, BE हमारा bisector है, इसका, तो जो हमारा ABQ होगा, यानि ABQ, ABQ हम इसे ले, तो यह हमारा दो angle बना रहा, जैसे अगर हम ABQ ले ले, angle हमारा ABQ, equal में हम देखेंगे, अब ABQ में आप देखेंगे, जो bisector होते हैं, तो दोनू अंगल जो होते हैं, वो equal होते हैं, तो हमारा, जो angle 1 है, वो angle 2 के parallel है, अब angle 2 को हम angle 1 भी तो लख सकते हैं, यह द ऐने टो एंगल वन हो गया मैं बिया है मत्याम मैं थी ए वाउन फॉर खे एक्वल है अमने एंगल 3 को दो बार लिख लिए तो यह हमारा टू एंगल 3 हो गया अब सीजी जो हमारा बी एज यह हमारा बी और शीजिए वह आपको पतया परले ले और off 80 से zela है तो हम देख सकते हैं हम ने कहाता है यह दोनों हमारा परांगल वन है और यह हमारा एंगल ठीज यह हमारे सके उपर यहां परैलील लांन बंदी दिया हमारी टांस्वर्सल दा हो यह और यह इता हमारा इकवल होगा तो corresponding angle axiom तो हम इसमें देख सकते हैं जो हमारा 2 angle 1 बनेगा और हमारा जो 2 angle 3 बनेगा वो दोनों भी एक दूसरे equal होगा यानि A, B, Q भी हमारा B, C, S के equal होगा यह हमारा equal होगा तो यह corresponding angle बना रहे हैं यह इसके parallel है यह हमारे corresponding angle बना रहे हैं तो A, D, P, Q and R, S as these corresponding angles are equal before यानि P, यह हमारे यह दोनों angle equal है तो हमारे यह line equal कब बनते हैं angles equal कब बनते हैं जो हमारी जो line होगा वो parallel हो तो P, Q, R, S जो RS के parallel है यह हमारा conversion of corresponding angle axiom यानि corresponding angles हैं हमने से निकाल लिया अब यहां से आपको कुछ कोशन दे रखें try yourself दो कोशन हैं बहुत इसी से है if transversal intersect two lines such that bisector of pair of alternate and anterior angles are parallel then to that the two lines are parallel यानि आप देखिए दो lines है एक transversal उसे intersect करती है और bisector कहा हो रहा है यहां पर इस बर alternate angles में हो रहा है यह किदर हो रहा है आपको बताने कि यह जो दो line से parallel है या नहीं इसे हम solve करते है तो आप देखिए यह हमारी PQ हमने माल ली और यह हमारी RS अब हमें बताया कि हमने देखा कि यह हमारी F है वो PQ के हमारी जो PQB के parallel है PCB के हमारी यह बारसी है PCB के bisector है हमारी F हमारे एंगल PCB के हमारे bisector है CF और हमारे एंगल CBS के जो हमारे bisector है वो BE है और जो हमारा CG है वो सोरार CF है और वो BE है वो भी हमारा parallel है यह भी हमारा बतारक है तो हमें PQ और RS को निकालना है हमें यह वाल लाइन और यह वाल लाइन निकालना है यह प्लेल ही यह प्लेए know about Sm newest Fahr ucz vendor है दो सब्सक्राण हैं करने एक महरे यह फिर वरेंड सा-सेमन है इना सब्सक्राइब दिएतम की प्लावा आतरी होगी सब्सक्राइब अगे ऐलडोंन। आपको पता हैं अब इसमिन यह हमने 0 2 12 दो क्वेशन हमें एक्विशन के एक्विशन को मधए करेंगे तो 2 प्लस 1 को div 12 2 आपकेञे तो 1 प्लस 2 है हमारा कितना आप कषे अगर हमारा विन प्लस्ट ने कि नदे कि तोstar हमारे पीसी अमारा 3 प्लस 2현 जिर्दांगे तो यह मार Zen तो और यह मारा सी बैस हो जाएगा तो आप देखिए पी के और सी बैसे वह अल्टरीन अंगल याप देखें यह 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 लगुण ऐद ही और हमारा यह यह लागन अलटरेने टैंगल अल्टरैन अंगल होते हैं जब लाइन एक दुसरे के परेलल और इंटर्सेक्ट हो रही है और जो एंगल बनते हैं वो हमारे alternate angles होते हैं तो आप इसमें आप लिखेंगे alternate angles are equal it means PQ parallel है हमारे RS के तो आप यह कर लिए आपका answer में यह आपका first question का answer हो जाएगा second question है in figure 2 आपको figure 2 दिख रही है find the value of x in y आपको x और y की value find करनी है then show that ab parallel is cdk आपको फिर कर बताने कि ab parallel है या cdk ने तो आपको एक्स और y की value निकाल के ab बताने कि cdk parallel होगी या नहीं तो इसका answer करते हैं तो हम easily से निकाल सकते हैं यह हमारा 130 का यह वर्टिकली पोजिट है तो y भी हमारा इसका नहीं करते हैं कि इसका यह हम वाइए एक्स को दो तरीके से जाल सकते हैं 50 प्लस एक्स इसवाल टूमारा 180 होता है आपको पता है तो वाइटी में से 50 माइनस करेंगे तो नहीं थर्टी हो गया अब य की अल्टेनेट विए तब हमारा 130 या नहीं एक्स और वाई दोनो है आप देखिए चुमारा एक्स प्लस फिफ्टी इस गोल टू वनेटी तो हमारी एक्स की वैल्यू तो 130 आगई लीनियर पेर से य की वैल्यू हमारी 130 आगई वर्टिकल या पोसिट अंगल से अब हमें पता है हमारा एक्स भी 130 है और वाई भी 130 है तो यह हमारा 130 हो जाएग तो according to the theorem हमारा जो AB है वो CD के parallel होगा क्योंकि हमारे जो alternate angles हैं वो equal होते हैं हमें और alternate angle equal तब होते हैं जब दो क्यांद से मिलते हैं हम आपके लिए इतनी मैनेट करते हैं आप एक सब्सक्राइब तो जरूर कर सकते हैं आपके सब्सक्राइब से मुझे बहुत कुशी मिलती है यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करिए दोस्तों शेय करिए और आपने अब तक हमारा telegram जोइनन कर सकते हैं साथ ही आप हमें इंसाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं थैंक्स वह चूंडियों पर बेगाइस